हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका इन्फोबेयर चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका बेयर। दोस्तों 7 दिसंबर है, आज पहला दिन था मार्केट का, काफी अच्छा दिन था एटलीस्ट मेरे लिए, तो I hope आपके लिए भी अच्छा ही रहा होगा। आज बात करने वाले हैं दोस्तों ONGC के बारे में। जी हाँ, एक पीएसयू स्टॉक है और काफी ज्यादा तेज भाग रहा है और बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। स्टॉक 63 पे ट्रेड कर रहा था दोस्तों, आज 93 के आसपास है। क्या बात है, उसके बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं, क्या है वो राज जो ONGC को इतना ऊपर लेकर के आया है। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो या अभी तक Subscribe नहीं किया हुआ है तो बिल्कुल हमारे चैनल को Subscribe कीजिएगा दोस्तों, नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि हम लोग जब भी, भी कोई नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और दोस्तों Telegram चैनल भी हम लोग का है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे करके रखा हुआ है, आप बिल्कुल उससे जुड़िएगा जरूर। अब दोस्तों बात करते हैं ONGC के बारे में। ONGC सबको मालूम है, ONGC है क्या, तो उसमें मैं जाने नहीं वाला हूं, बट एक ऊपर ऊपर बता देता हूं दोस्तों, ये एक ऑयल ड्रिलिंग कंपनी है, ऑयल निकालती है, अ, समंदर के अंदर से ड्रिल करके। उनके, अ, माइंस होते हैं और, अ, वेल्स भी होते हैं ऑयल्स के डेफिनेटली। तो इनको ऑयल निकालना, और सिर्फ इंडिया में नहीं होता, ये बाहर देशों में भी ये काम होता है। अब बात आती है ये कंपनी इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। देखिए कंपनी जो है ये महारत्न में आती है, महारत्न कहा जाता है इसको। गवर्नमेंट के जो पीएसयूज है उसको, अ, रेटिंग्स दी गई है, जैसे महारत्न है, अ, मिनी रत्नास है और मिड रत्नास है, और काफी सारे, अ, नीचे भी, अ, लिस्ट है उसकी। तो ONGC सब पे टॉप करती है, टॉप वाली कैटेगरी की कंपनी है, महारत्ना कंपनी है। तो, अ, न्यूज क्या है पहले वो देख लेते हैं, क्या है वो राज जो आज भी आपने हमने देखा कि ONGC लगभग 5% ऊपर था, तो वो रीजन जानने की कोशिश करेंगे। लेकर के चलता हूँ न्यूज पे, क्योंकि सबूत और प्रूफ बहुत ज्यादा मैटर करता है, तो लेकर के चलता हूँ दोस्तों न्यूज पे। न्यूज पहले समझेंगे। आ, दोस्तों न्यूज है ONGC ने जैसे कहा कि आज 5% गेन किया था, उनकी एक सब्सिडरी है जो कोलंबिया में काम करती है, वहां पे एक ब्लॉक लेकर के रखा हुआ है, उस ब्लॉक पे वो लोग काम कर रहे हैं ऑयल ड्रिलिंग का, और वहां पे उनको एक बहुत ही अच्छा खासा जो है वो तेल का भंडार जो है वो मिल चुका है। कंपनी जो काम करती है, जो सब्सिडरी काम करती है दोस्तों, उसका नाम है OVL, यानी, अ, ONGC का विदेश लिमिटेड, ऐसे कुछ उसका कंप्लीट नेम है। आ, यहाँ पे कभी दिखा होगा, देखिए ONGC विदेश लिमिटेड, ये उसका फुल फॉर्म है। और लगभग 5% ग्रोथ होने के बाद यहाँ पर significant strike of oil onshore block, block का नंबर है दोस्तों या नाम जिसे आप बोल सकते हो वो है CPO five.
Llanos basin in Colombia. तो ये जो कंपनी है, जो सब्सिडरी है ओएनजीसी की, ये बाहर के कंट्रीज में काम करती है, बाहर के जो कंट्रीज है उनके साथ टाई अप करके वहां पे ब्लॉक खरीदती है और वहां पे ड्रिलिंग का काम करती है। और जब भी वहां से कुछ निकलता है तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट जो है वो ओएनजीसी जो हमारी घर की कंपनी है उस पर भी होता है, क्योंकि ये सब्सिडरी है। <coughs> माफ कीजिएगा। अब अगर हम बाकी जाकर आगे थोड़ा देखेंगे तो ओएनजीसी में जो ओवीएल है, ओएनजीसी विदेश लिमिटेड, उसका सीओपी फाइव जो ब्लॉक है लाओनस बसीन में, वहां पर 70% स्टेक इनके पास है और 30% जो है वो जियो पार्क करके कंपनी है वो होल्ड करती है, ठीक है। अगर इस चीज को आगे लेकर के जाएं तो यहाँ पर जब फर्स्ट वेल बनी थी इंडिको वन एक्स, ये इंडिको फील्ड जो है ड्यूरिंग दिसंबर 2018 में कुछ बनी थी और तब तक से आज तक इन्होंने लगभग 5200 का बीओपीडी यहाँ से निकाला हुआ है। और प्रोडक्शन की बात करेंगे तो ओवरऑल 3 मिलियन बैरल्स अब तक यहाँ से निकल चुके हैं, यानी लगभग 30 लाख जो ऑयल बैरल्स होते हैं उतना तेल अभी तक यहाँ से निकला हुआ है। ये क्रूड ऑयल होता है, यानी कच्चा तेल होता है, उसके बाद में उसको प्रोसेसिंग करके फिर ये रिफाइनरीज यहाँ पर आती है, जैसे अपना रिलायंस हो गया या फिर आईओसीएल हो गया, ये रिफाइनरीज है। और ओएनजीसी है ये बेसिकली ड्रिल करता है और ड्रिल करके क्रूड ऑयल जो है उसको निकालता है और बाकी के कंपनी प्रोसेसिंग करते हैं, ठीक है। अब सीओपी फाइव जो है वो लार्ज ऑनलाइन ब्लॉकिंग कवरिंग करता है, यानी लगभग एक हजार नौ सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, बहुत बढ़िया एरिया है दोस्तों, बहुत बड़ा ब्लॉक है जिसको ड्रिलिंग का काम जो है वो ओएनजीसी और दो अदर कंपनी है, ये दोनों मिलकर के कर रहे हैं। और यहाँ से इमीडिएट इन फ्यूचर में और एक दो ड्रिल करने का जो काम है ये ओवीएल करने वाला है। तो सेवन ब्लॉक्स है टोटल इसमें कोलंबिया में, जिसमें से अभी दो, दो जो ब्लॉक है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, जिसमें से 50% स्टेक जॉइंट वेंचर के साथ काम होने वाला है ओवीएल का, और जॉइंट वेंचर होने वाला है मानसरोवर एनर्जी कोलंबिया, यानी इनका भी एक पीओसी कंपनी है, उसके साथ में ओएनजीसी का जो है वो टाइप होने वाला है। यानी आप एज्यूम कर सकते हो ओएनजीसी अभी ऑलरेडी एक काफी बड़ा तेल कुआं ढूंढ चुकी है, आने वाले समय में वो दो तीन जगह पर ये लोग ड्रिलिंग करने वाले हैं, यानी अगर वहां पर भी इनको लकीली कुछ मिल जाता है तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट भी जो है वो ओएनजीसी के शेयर पे दिखाई देगा। और आगे चल करके और एक चीज बताता हूं दोस्तों, अगर कम, ये जो आ, क्या बोलते हैं उसको 17 कंट्रीज में ओवरऑल अगर पकड़ के चले तो 37 ऑयल एंड गैस एसेट्स है, यानी 37 ब्लॉक्स जो होते हैं वो ओन करती है पार्शली या फुल्ली यह कंपनी जो है। और इसका प्रोडक्शन कैपेसिटी जो है लगभग 30.3 of oil and thirty, 23.7 of oil and natural gas जो बनती है, वो उन दोनों का प्रोडक्शन या फिर आ, क्या बोलते हैं उसको ड्रिलिंग का काम या एग्जॉस्टिंग का काम ये दोनों कंपनीज है ये करती है। और ओवीएल की बात करेंगे तो ये इंडिया के सेकंड लार्जेस्ट पेट्रो के, पेट्रोलियम कंपनी है इंडिया की, और सबसे बड़ी जो है दोस्तों वो है ONGC.
मतलब घर के ही दोनों कंपनी एक या दो नंबर पे आ रहे हैं। तो इससे एक पता चलता है कि कंपनी दोनों भी बहुत बड़ी है, कंपनी दोनों मार्केट लीडर है, कंपनी दोनों इंडिया या आउट ऑफ इंडिया दोनों जगह पे सक्सेसफुल है, कंपनी का प्रोडक्शन बढ़ रहा है, साथ ही साथ कंपनी नए वेल्स, नए टेंडर्स, नए कॉन्ट्रैक्ट्स कर रही है। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी और ऐसे इस सारे सिचुएशन के चलते डेफिनेटली ये शेयर जो है वो आने वाले समय में भी बढ़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब अगर आज के मार्केट को देखेंगे तो लगभग साढ़े चार करोड़ शेयर जो ट्रेड हो गए थे उसमें से लगभग सवा करोड़ की डिलीवरी उठाई जा चुकी है, जो कि लगभग थर्टी परसेंट के आसपास है। I am shocked कि इतना अच्छा न्यूज आने के बाद भी यहाँ पर डिलीवरी नहीं उठाई गई है। मे बी रीजंस होंगे और वो रीजंस क्या है वो हमें चार्ट पर पता चलेंगे। देखते हैं चार्ट क्या बोल रहा है और हमें क्या मूवमेंट करना चाहिए, कहाँ पे बाय कहाँ पे सेल होना चाहिए, एग्जैक्टली लेवल्स जान लेते हैं। कंफ्यूजन अवॉइड करने के लिए दोस्तों हमेशा की तरह बस आ, दो चार इंडिकेटर्स है, एक ईएमए क्रॉस है, वॉल्यूम है, एमएससीडी और आरएसआई है। ईएमए क्रॉस हमें बताता है कि मूवमेंट क्या है शेयर की, वॉल्यूम हमें बताता है कि कितना वॉल्यूम ट्रेड हुआ, एमएससीडी हमें buying and selling with volume का मूवमेंट हमें देता है और आरएसआई जो है हमें प्राइस की स्ट्रेंथ बताता है। ठीक है, अब एक्सप्लेन करता हूं मैं आपको क्या सिचुएशन है अभी की। देखिए ब्लू लाइन है ये आज का जहां पर शेयर ट्रेड हुआ या फिर जहां पर ट्रेड बंद हुआ वो लाइन है, जो कि एक रेसिस्टेंस है अपने आप में ही। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एक रेसिस्टेंस दिखाई दे रहा है, इसको मैं थोड़ा और ऊपर ले लेता हूँ चाहिए तो ये अपने आप में ही एक रेसिस्टेंस है। ठीक है, तो यहाँ पर एक ना बाय करने का एक रीजन ये भी हो सकता है कि शायद ये अपनी रेसिस्टेंस पे हो तो कल यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे, क्योंकि प्राइस देखेंगे तो ओवर वैल्यूड है। अब देख सकते हो प्राइस ओवर वैल्यू के बॉक्स के ऊपर है, लगभग 82 का प्राइस यानी ओवर वैल्यूड प्राइस है। तो यहाँ पर कुछ लोगों ने अपना कैलकुलेशन लगाकर देखा होगा पॉसिबली कि ये प्राइस आने वाले समय में थोड़ा करेक्ट हो सकता है और करेक्ट होने के बाद इसको खरीदेंगे खरीदेंगे। तो बिल्कुल मेरा भी यही ख्याल है कि प्राइस यहाँ पर करेक्ट होगा, क्योंकि ओवर वैल्यूड प्राइस है तो ज्यादातर ओवर वैल्यूड ज्यादा दिन रहता नहीं है, दो से तीन दिन मैक्स चलता है प्राइस। और कुछ लकी शेयर्स होते हैं जो कंटिन्यू करते हैं शायद एक सेशन तक, बट मुश्किल होता है इसके साथ कंटिन्यू करना। तो अगर ये शेयर यहाँ पे सस्टेन नहीं करता है और अगर वो अप मूव दिखा देता है तो ये जा सकता है लगभग 103 के 104 के आसपास, और यहाँ पे करेक्शन आता है तो हमारा बाइंग लेवल, हमारे लिए बाइंग स्पेस अवेलेबल है लगभग 85, 85 के आसपास, यानी आपके पास पाँच से छह रुपए का जो है वो बाइंग स्लॉट है। इसके बीच में आप कहीं पर भी खरीद सकते हो इसको। और अगर अनफॉर्चुनेटली ये आपके खरीदने के बाद गिरना स्टार्ट हो जाता है तो या फिर करेक्ट होना कंटिन्यू रहता है, ये सही वर्ड होगा, करेक्ट होना कंटिन्यू रहता है, तो आप 83 तक इसको होल्ड कर सकते हो, यानी 3-4 पॉइंट तक इसको आप होल्ड कर सकते हो। उसके बाद में आपको यहाँ से जो है इसको क्विट करके निकल जाना है, इसको स्क्वायर ऑफ कर देना है चाहिए तो एक, क्योंकि यहाँ पर देखिएगा एक बहुत बड़ा रेसिस्टेंस है जो अभी सपोर्ट का काम करेगा, और ये बहुत बड़ा सपोर्ट अगर टूट जाता है दोस्तों तो फिर डायरेक्टली इसको सपोर्ट है 74 पे, तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगा कि इसके बाद में ये यहाँ से रिवर्स करेगा, पुल बैक होगा, और ये फिर अपना जो लेवल है जहाँ पर आप बाय कर रहे हो 85 87, तो यहाँ पे आने के लिए ये क्या दो ट्रेडिंग सेशन जा सकते हैं, मे बी उससे ज्यादा भी जा सकते हैं। तो बेटर है अपना मनी आपके पास रखेंगे तो 82 के आसपास जो है वो स्क्वायर ऑफ करके इससे निकल जाना है। ठीक है दोस्तों, तो ये था मेरा न्यूज अबाउट ONGC, मेरा वीडियो वो राज क्यों ONGC भागा आज भी। तो अगर वीडियो अच्छा लगा और ऐसे और भी वीडियोस आप देखना चाहते हो आने वाले कुछ समय में, तो बिल्कुल दोस्तों Subscribe कीजिएगा हमारे चैनल को, ज्वाइन कीजिएगा हमारे Telegram चैनल को, और दोस्तों इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा अपने Facebook पे। सिर्फ एक Facebook पे आप इसको शेयर कर देंगे तो भी बहुत बड़ा हेल्प हो जाएगा दोस्तों। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।